इस वीडियो में हम प्रकृति कक्षा 5 के पाठ 14 जल के गुण एवं जल प्रदूषण इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों का हल देखेंगे। सबसे पहला हमारा प्रश्न है इसमें सही वाक्य पर सही का चिन्ह तथा गलत वाक्य पर गलत का चिन्ह लगाएं। यहाँ पर आपको सही कथन के आगे सही का और गलत कथन के आगे गलत का चिन्ह लगाना है। जैसे पहला कथन है इसमें हमारा, मोम पानी में घुल जाता है। देखिए मोम पानी में नहीं घुलता है, ये बात गलत है, आप इसके आगे गलत का चिन्ह लगाएंगे। जल प्रदूषण का एक कारण कारखानों से निकला हुआ कचरा भी है, ये बात सही है। कारखानों से निकला हुआ जो कचरा है, गंदा पानी होता है, वो जल प्रदूषण का एक कारण भी है, तो ये बात बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं, जानवरों को नदियों में ही नहलाना चाहिए, ये बात गलत है। ऐसा करने से जल प्रदूषण बढ़ता है, तो जानवरों को नदियों में ही नहलाना चाहिए, ये बात गलत है, आप यहाँ पर गलत का निशान लगाएंगे। खेतों में डाले गए कीटनाशक पदार्थ जल को प्रदूषित करते हैं, बात बिल्कुल सही है। तेल पानी में घुल जाता है, ये बात गलत है। ना मोम घुलता है, ना तेल घुलता है, ना घी घुलता है। इस तरह से आगे देखते हैं तो आप इसके आगे गलत का चिन्ह लगाएंगे। आगे अगला कथन है, विलेय और विलायक मिलकर विलयन बनाते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। जैसे मान लीजिए हमारे पास पानी है, पानी में आपने चीनी घोल दी है या नमक भी घोल दिया है, चीनी नमक नींबू घोल दिया है इसमें पानी में, ये बन गई है आपकी सिकंजवी। तो जो ये बन कर के तैयार हुई है सिकंजवी, इसका नाम हम कहेंगे विलयन। ये तो है विलयन। अब हमने इस पानी में क्या-क्या घोला है, नमक घोल दिया है, चीनी घोल दी है, नींबू घोल दिया है, ये है विलेय। और ये जो पानी है ये है विलायक। तो इस तरह से आप इसे समझ लेंगे। तो विलेय और विलायक को जो दोनों को मिलाएंगे तो क्या बनेगा आपका, विलयन बनता है। ये बात बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला कथन है हमारा, पानी के स्रोत के स्थान पर बर्तन धोने तथा जानवरों को नहलाने, जानवरों को नहलाने से पेयजल प्रदूषित हो जाता है, बात बिल्कुल सही है। आप इसके आगे सही का चिन्ह लगाएंगे। आगे देखते हैं, दूसरा प्रश्न है, सोचिए और लिखिए। तो इसमें पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, विलेय और विलायक से आप क्या समझते हैं। ये बात हमने आपको अभी बताई है। जैसे मान लीजिए हमारे पास है पानी, पानी में हम नमक घोलते हैं, तो जो नमक हम घोलेंगे पानी में ये घुल जाएगा, तो नमक तो होता है विलेय, और जिसके अंदर हमने इसको घोला है वो है विलायक, और जब दोनों मिल गए हैं तो क्या बन गया है, विलयन बन गया है। यही बात आप यहाँ पर लिख देंगे। ऐसे पदार्थ जो किसी द्रव में घुल जाते हैं उनको हम विलेय कहते हैं, विलेय पदार्थ जिस द्रव में घुलते हैं उसको हम विलायक कहते हैं। तो ये आप यहाँ पर लिख देंगे। आगे बढ़ते हैं, विलयन क्या है? हमने अभी आपको बताया है, द्रव में किसी विलेय पदार्थ के घुलने पर विलयन बनता है। किसी द्रव में किसी विलेय पदार्थ के घुलने से विलयन बनता है, या फिर आप ये भी कह सकते हैं विलेय और विलायक को मिलाने से विलयन बनता है। अगर आप विलेय को मिलाएंगे और विलायक को मिलाएंगे तो विलयन बनेगा, ये आप यहाँ पर लिख सकते हैं। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, जल प्रदूषण किन कारणों से होता है? तो जल प्रदूषण किन कारणों से होता है, इस प्रश्न के उत्तर में आप क्या लिखेंगे? जल प्रदूषण निम्नलिखित कारणों से होता है। तो जल प्रदूषण के निम्नलिखित कारण होते हैं, जैसे यहाँ पर पहला कारण है कारखानों से निकला हुआ अपशिष्ट पदार्थ नदियों में छोड़ देने से। अगर कारखानों से निकला हुआ अपशिष्ट पदार्थ नदियों में, तालाबों में, नहरों में छोड़ दिया जाएगा तो वहाँ सब उनका सबका पानी गंदा हो जाएगा, प्रदूषित हो जाएगा। कृषि कार्य हेतु उपयोग में लाए जाने वाले उपयोग में लाए जाने वाले कीटनाशकों से, जो कृषि कार्यों में उपयोग में लाए जाते हैं कीटनाशक पदार्थ, उनसे भी जल प्रदूषण होता है। मानवीय क्रियाकलापों जैसे नदी, तालाब आदि में कपड़े धोना, पशुओं को नहलाना, स्वयं नहाना आदि कारणों से भी जल प्रदूषण होता है। आगे देखते हैं हम, अगला प्रश्न है हमारा, प्रदूषित जल से हमारे स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है? देखिए, प्रदूषित जल से हमारे स्वास्थ्य पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। प्रदूषित जल पीने से हमें कई तरह की बीमारियां हो सकती हैं। इसके अलावा प्रदूषित जल से नहाने से भी हमारे शरीर पर बहुत तरह की खुजली हो सकती है, खारिश हो सकती है, दाद हो सकते हैं और भी अन्य तरह की बीमारियां हो सकती हैं। तो प्रदूषित जल से हमारे स्वास्थ्य पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, हानिकारक प्रभाव पड़ता है। प्रदूषित जल पीने से हमें कई तरह की बीमारियां हो सकती हैं। और इतना ही नहीं, अगर उन बीमारियों का समय से इलाज हमने नहीं किया तो ये बीमारियां हमारे लिए जानलेवा भी हो सकती हैं। इसलिए प्रदूषित जल नहीं पीना चाहिए। तो आगे देखते हैं हम, इस प्रश्न के उत्तर में आप यही लिख सकते हैं। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, किन्हीं दो बीमारियों के नहीं, किन्हीं दो चीज़ों के नाम लिखिए जो पानी में घुल जाती हैं। तो किन्हीं दो चीज़ों के नाम लिखिए जो पानी में घुल जाती हैं। तो नमक और चीनी, ये दोनों पानी में घुल जाती हैं। आगे देखते हैं, लोहे की कील पानी में क्यों डूब जाती है? तो आप इस प्रश्न के उत्तर में क्या लिख सकते हैं? देखिए, जो वस्तुएं पानी से भारी होती हैं तो वो पानी में डूब जाएंगी और जो वस्तुएं पानी से हल्की होती हैं वो पानी के ऊपर तैरने लगती हैं। तो ये इसका उत्तर है। लिखेंगे किस तरह से?
जो वस्तुएं पानी से हल्की होती हैं लेकिन पानी में घुलनशील नहीं होती, वे वस्तुएं पानी की सतह पर तैरने लगती हैं, पानी की सतह पर तैरने लगती हैं। और जो वस्तुएं पानी से भारी होती हैं और पानी में घुलनशील नहीं होती हैं, वे वस्तुएं पानी में डूब जाती हैं। तो इसी तरह से लोहे की कील है, ये पानी में घुलनशील नहीं है और यह पानी से भारी है, तो पानी से भारी होने के कारण यह पानी में डूब जाती है। इस तरह से आप इस प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। आगे देखते हैं, प्रदूषित जल से होने वाली किन्हीं दो बीमारियों के नाम व उनके लक्षण लिखिए। तो यहाँ प्रदूषित जल पीने से जो दो बीमारियाँ होने वाली उनके नाम लिखने हैं और लक्षण लिखने हैं। तो उत्तर में हमने दो बीमारियाँ लिखी हैं, पेचिश और हैजा। पेचिश लिखी है और हैजा लिखी है। पेचिश के लक्षण हैं जैसे पेट में मरोड़ के साथ बार-बार दस्त होना, और हैजा के लक्षण हैं ज़्यादा और लगातार उल्टी और दस्त होना, ये हैजा के लक्षण हैं। तो ये प्रदूषित जल पीने से होने वाली बीमारियां हैं। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, पीने का पानी स्वच्छ हो इसके लिए हमें क्या सावधानियां रखनी चाहिए। इस प्रश्न के उत्तर में हमें क्या लिखना है, पीने के पानी की स्वच्छता के लिए हमें निम्नलिखित सावधानियां रखनी चाहिए। सबसे पहले पहली सावधानी है कि आप पानी को उबाल कर ठंडा करके उसे छान कर पिएं। पानी को उबाल करके ठंडा करके उसे छान करके पिएं, फिर वो शुद्ध हो जाएगा। इसी तरह से आगे देखिए, पीने के पानी को ढक कर रखना चाहिए। इसके अलावा जो पीने का पानी हमने रखा है उसे ढक कर रखना चाहिए, उसमें कोई मक्खी मच्छर नहीं पहुंचना चाहिए, धूल नहीं पहुंचनी चाहिए, किसी भी तरह का कोई भी कचरा उसके अंदर नहीं पहुंचना चाहिए। इसी तरह से अगर कुएं से पीने का पानी हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो कुएं के पानी में लाल दवा मिलाकर उसे शुद्ध करना चाहिए, क्योंकि समय-समय पर उसमें लाल दवा मिला देनी चाहिए, क्योंकि कुएं के पानी में बैक्टीरिया पनपने लगते हैं जो हमारे लिए कई तरह की बीमारियों का कारण बनते हैं। आगे पानी की टंकियों में ब्लीचिंग पाउडर डालकर और उसे शुद्ध करके प्रयोग करना चाहिए। जैसे शहरों में पानी की टंकियाँ, बड़ी-बड़ी पानी की टंकियों से पानी पहुंचता है तो उन टंकियों में भी ब्लीचिंग पाउडर डालना चाहिए, जिससे उसमें उपस्थित बैक्टीरिया मर जाएं। तो इस तरह से पानी को हमें स्वच्छ रखना चाहिए, साफ रखना चाहिए। आगे देखते हैं, पानी के एक भरे बर्तन में तालिका में दी गई चीज़ें एक एक करके डालिए और देखिए क्या होता है। तो ये चीज़ें आपको पानी से एक भरे बर्तन में डालनी है।
यहाँ पर एक टेबल ये बनाई गई है, पानी में डाली हुई चीज़ ये तैरती है या डूबती है। जैसे पत्ती, अगर पेड़ का पत्ता डालेंगे तो वो तैरता है। खाली कटोरी ये भी तैरती है। माचिस की तीली डालेंगे तो ये भी तैरेगी। साबुन की टिकिया डालेंगे तो ये डूब जाएगी, तो आप इसमें लगा देंगे डूबती है। इसी तरह से प्लास्टिक की खाली बंद बोतल, प्लास्टिक की खाली बंद बोतल है, ये तैरने लगेगी तो ये तैरती है। इसी तरह से आगे देखिए, पानी से भरी हुई प्लास्टिक की बंद बोतल, इस बार पानी से भरी हुई बंद बोतल है तो ये डूब जाएगी और लकड़ी का टुकड़ा ये तैरने लगता है, लकड़ी का टुकड़ा तैरने लगता है। तो इस तरह से ये हमने प्रकृति कक्षा 5 के पाठ 14 का हल देखा है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया करके इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।